अखाड़ा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। रूस के राष्ट्रपति vladimir Putin आज 21वें भारत रूस सालाना शिखर सम्मेलन के लिए एक दिन के दौरे पर भारत आ रहे हैं। प्रधानमंत्री narendra modi और रूस के राष्ट्रपति Putin के बीच आज शाम साढ़े पांच बजे बातचीत होगी। यह बातचीत भारत और रूस के बीच 21वें शिखर सम्मेलन के तहत होगी। दोनों के बीच रक्षा सहयोग, अफगानिस्तान, कोरोना के अलावा तमाम द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मसलों पर भी बातचीत होगी। इसके साथ ही भारत और रूस के बीच व्यापार, ऊर्जा, रक्षा क्षेत्र से जुड़े कई समझौते समझौतों पर हस्ताक्षर भी होंगे। भारत और रूस के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री टू प्लस टू डायलॉग में भी शामिल हो चुके हैं। कोरोना संकट की वजह से Putin का ये भारत दौरा बेहद छोटा रखा गया है, लेकिन इसका असर न सिर्फ दोनों देशों के संबंधों पर होगा, बल्कि इससे चीन और पाकिस्तान जैसे भारत के पड़ोसी देशों को भी बड़ा संदेश जाएगा। बड़ा ही अहम दौरा है ये, और इस पर लंबे इंतजार के बाद भारत और रूस के बीच में AK-203 rifle को लेकर 5000 करोड़ रुपए के रक्षा समझौते पर भी हस्ताक्षर हो चुका है। खबरों के मुताबिक भारत और रूस के बीच टू प्लस टू बैठक में अमेठी के, अमेठी में AK-203 rifle उत्पादन पर बड़ी डील हुई है। रूसी राष्ट्रपति vladimir Putin के भारत दौरे के बीच इस समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है। रूस की AK-203 rifle दुनिया की सबसे घातक और सबसे सफल राइफल AK-47 का सबसे updated मॉडल है। इस डील के तहत भारतीय सेना और अर्धसैनिक बलों के लिए अमेठी की फैक्ट्री में AK-203 rifle बनाई जाएंगी। मेजर जनरल के के सिन्हा हमारे साथ हैं और एम्बेसडर विष्णु प्रकाश भी हमारे साथ हैं। आप दोनों को मेरा नमस्ते। जनरल के के सिन्हा, ये बहुत ऐतिहासिक क्षण है। दो तीन चीजें महत्वपूर्ण बातें होंगी इसमें। एक रीलॉस की भी बात होगी, यानी रेसिप्रोकल लॉजिस्टिक्स, यानी भारत को आर्टिक में एक्सेस मिलेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट अगर अरेंजमेंट है जिस पर अगर कहीं सहमति बन सकती है। लेकिन भारत में AK-203 rifle का निर्माण, साथ ही इसकी बुलेट्स और कार्ट्रिजेस भी बनेंगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता था कि बंदूकें तो हमें मिल जाती थी लेकिन कारतूसों पर इतना खर्चा करना पड़ता था। पहले बंदूकें खरीदो, फिर उन कारतूसों को भी हम नहीं बनाते हैं तो उसको भी खरीदते रहो। ये पेरिनियल हमारा जो इंपोर्ट बिल है ये इसकी वजह से कितना कम होगा। जिस तरह के समझौते हो रहे हैं, S four hundred missile systems की यूनिट भी हमारे पास आ रही है।
देखिए नरसिम्हन, जय हिंद। आपने बड़े बताया एक ऐतिहासिक है, ये ऐतिहासिक पोस्ट कोविड के बाद जिस तरह से पूरी विश्व रीशेप कर रहा है, उसकी तहत यदि आप देखेंगे तो सामरिक दृष्टि से बहुत बड़ा, केवल वैश्विक लेवल पे ही नहीं, क्षेत्रीय और बाइलैटरल बहुत बड़ा एक ये कहेंगे कि कदम होगा और आज की जो दिन है वो इतिहास में जाएगा।
हम्म हम्म
देखिए, आपने रिलॉस की बात की, शायद आपने औरा का भी जिक्र किया, इसके अलावा आपने एक टू थ्री की बात की, आपने एस फोर फोर हंड्रेड की बात की।
हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले जो जिन चीजों का आपने जिक्र किया, ऐतिहासिक क्यों है?
हम्म।
देखिए, जिस तरह से चीजें हुई खास करके कोविड के दौरान और जो क्षेत्रीय तरीके से जो विस्तार बात करता रहा चीन, उसके बाद ऐसे लगा शायद खेमे में बहुत ज्यादा एक तनाव है, बनावट चेंज हो रही है। मगर अफगानिस्तान के बाद, खास करके अगस्त के बाद सितंबर से चीजें जो बदली हैं, क्योंकि 2020 का समय जो कि शुरू से लेकर के और इस साल अप्रैल तक बहुत बहुत हमें चिंता का विषय था। जिस तरह से पहले रशिया के जो फॉरेन मिनिस्टर आए थे, यहां पर उन्होंने इंडो पैसिफिक में एक बड़ा क्वेश्चन मार्क लगाया था और फिर वहां से पाकिस्तान चले गए थे डायरेक्ट, ये कभी नहीं हुआ।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
मगर जिस तरह से परिस्थितियां बदली और आपने जो बताया, देखिए सबसे पहले मैं लेता हूं, आ, क्योंकि आपने के टू जीरो थ्री की बात की है, ज्वाइंट वेंचर है, joint venture between India BrahMos की तरह।
हम्म
और देखिए ये जो असॉल्ट राइफल है, ये विश्व के अंदर में हमें इतनी बड़ी बाजार, हमारा तो होगा ही, केवल आर्मी नेवी या फोर्स नहीं, जितने भी हमारी सुरक्षा बल है दस सालों के अंदर में बहुत बड़ा साइड सेवन पॉइंट फाइव लाख और उसकी कैपेसिटी को बढ़ाने की बात हो रही है। तो एक तो है आत्मनिर्भरता और इंडिया में, क्योंकि टेक, ट्रांसफर टेक्नोलॉजी बहुत बड़े लेवल पे हुई। ब्रह्मोस के में आपने देखा होगा ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी हुआ था और हमने किस तरह से अभी आज क्रूज मिसाइल के अंदर में सब मांग कर रहे हैं।
जी।
दूसरी बड़ी बात आपने कही वो एस फोर हंड्रेड, ये नहीं कि एस फोर हंड्रेड हमारे पास पांच रेजिमेंट आई हैं और कैसे एस फाइव हंड्रेड की बात करना, वो भी अभी S five hundred Russian military में शामिल नहीं हुआ उस दौरान, क्योंकि 2014 में एस फोर हंड्रेड की बात चाइना से हुआ था, हमारा 2018 में हुआ।
हम्म हम्म।
मगर ये पहली बार रशियन प्राइम मिनिस्टर ऑफर कर रहे हैं कि जब जैसे इंट्रोड्यूस होता है भारत में आएगा और एस फाइव हंड्रेड मार क्षमता वो हाइपरसोनिक तक को मारेगा। तो बहुत बड़ी बात है जो कि रूस, उसमें भी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी ब्रह्मोस की तरह कुछ इस तरह की बातें की शायद संभावनाएं हैं।
हम्म।
आपने रिलॉस की बात की, RELOS reciprocal exchange of logistic agreement, ये आपने आर्टिक की बात की, आर्टिक में भारत ने कहा है क्योंकि वहां पर चाइना को चैलेंज हो रहा है।
हम्म। ji.
इसके अलावा सूडान में लॉजिस्टिक बेस बना रहा है पहली बार जो वेस्ट एशिया के अंदर में रशिया, उसमें उसकी भागीदारी चाहता है इंडिया।
जी।
और ये आता है इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के जब हम जब बात करते हैं तो ये जो चीजें हो रही हैं, जो एग्रीमेंट 10 एग्रीमेंट की बात हो रही है, उसमें रिलॉस मेरे अनुसार उस पर मुहर लग जाएगी।
हम्म।
और जब रिलॉस आएगा तो डायरेक्ट चाइना को एक चैलेंज हो, क्योंकि जो आपने कहा आर्टिक रीजन में, जो कि चाइना चाहता है कि रशिया को दबा करके आर्टिक रीजन में, और इसी के अंदर में फार ईस्ट भी शामिल है, जिसके अंदर में वन बिलियन डॉलर की जब इंडिया ने वहां पर दिया था उनको, इंडिया की तरफ से गया है।
हम्म। हम्म।
तो कंसर्न्स जो रशिया के थे और जिस तरह से रीशेपिंग हो रही है क्षेत्रीय लेवल में, वैश्विक लेवल में, तो बहुत बड़ा कदम है।
जी। जी, बहुत बड़ी बात है, लेकिन डिप्लोमेटिकली इसको कहते हैं ना टाइट रोप वॉक, कि रस्सी पर आपको चलना है और वो जो लंबी डंडी होती है जो आपको बैलेंस बनाने में मदद करती है कि एक तरफ ज्यादा झुके तो गिर पड़े। विष्णु प्रकाश जी, ये कैसे बैलेंस होगा? भारत कैसे कर रहा है? क्या बढ़िया से अच्छे से मैनेज कर रहा है? एक तरफ रूस के साथ 10-11 एग्रीमेंट है और बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी बात है कि मेक इन इंडिया आर्म्स और डिफेंस सेक्टर और जो प्लान्स हैं कि लखनऊ में और यूपी में कई दो तीन ज़िलों में जो डिफेंस कॉरिडोर्स खुलेंगे, वहाँ पर इन इंडस्ट्रीज़ को बहुत ज़्यादा इनको मदद मिलेगी। खासकर ये फैक्ट्री जो अमेठी में खुल रही है, इससे रोजगार भी बनेगा। लेकिन दूसरी तरफ भारत का रुझान क्वाड और अमेरिका के साथ है। कई बार ये देखा जा रहा था कि अमेरिका के कुछ ज्यादा ही नजदीक हो रहा है, शायद रूस से दूर ना हो जाए, पर ये तो बढ़िया बैलेंस बना के चल रहे हैं, ये कैसे होगा?
आनंद नमस्कार। हमारे लिए ये एक बड़ी डिप्लोमेटिक चुनौती है और अब तक भारत ने जो भी बैलेंसिंग की है बड़ी बखूबी की है, पर ये अभी खेल की शुरुआत है। 21वीं शताब्दी बहुत अलग है।
हम्म।
इस वक्त दुनिया क्रॉस रोड्स पे है, जियोपॉलिटिक्स क्रॉस रोड्स पे है और कोई भी रिश्ता वो नहीं है जो पहले होता था। आ, मैंने आ, मैं रशिया के रिलेशन को बहुत अहमियत देता हूँ। बताना चाहता हूँ कि मैंने सोवियत यूनियन में पोस्टिंग की है, रशिया में पोस्टिंग की है और मैं जानता हूँ कि इसकी क्या अहमियत है हमारे लिए। पर यह भी मानना समझना जरूरी होगा कि रशिया यूएसएसआर नहीं है।
हम्म।
रशिया इस वक्त उस स्थिति में है जहां की अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज ने इतना दबाव डाला है कि विली निली वो चीन के करीब चला गया है। और हमारे लिए जो चैलेंज है वो ये है कि अगर भगवान ना करे कल चीन के साथ अगर लड़ाई होती है तो रशिया का क्या रुख होगा, उस पर प्रश्न चिन्ह है।
हम्म। हम्म।
हाँ, ये जरूर है कि 2020 में पिछले साल जब हमारे विदेश रक्षा मंत्री रशिया गए थे तो उन्होंने बड़ी तेजी से हमको हथियार जो जरूरत थी सप्लाई किए, उससे रशिया नाखुश था।
हम्म। हम्म।
पर रशिया इस वक्त, चीन नाखुश था, पर इस वक्त क्या हो क्या रहा है कि रशिया ने जब आर आई आर आई सी की स्थापना की, जब हमने अब रशिया जापान इंडिया डायलॉग शुरू किया, जब हमने ब्रिक्स शुरू किया, तब रशिया को कोई दिक्कत नहीं थी।
हम्म। हम्म।
उन्नीस सौ इक्यानवे में जब रशिया ने येल्सिन के राष्ट्र काल में जब यूएसए की तरफ रुख किया, तब कोई दिक्कत नहीं थी।
हम्म।
पर हम जब करते हैं तो उनको थोड़ा सा चुभता है। हमारी जो सुरक्षा स्थिति है, हमारी जो जियो स्ट्रेटेजिक चैलेंजेस हैं, उसको थोड़ा कभी लगता है कि रशिया वो उस अंदाज से नहीं देखता जो कि एक पुराने मित्र किसको देखना चाहिए।
हम्म।
खासतौर पे लावरोव ने, जैसे जनरल सिन्हा ने जिक्र किया, लावरोव का रुख थोड़ा सा अलग है।
हम्म। जी।
वो।
एम्बेसडर साहब, मुझे आपको यहाँ।